नरेण ने बोला लक्षमी, आज शनीवार का दिन है, जिस दिन अपन इस दरीद्रता से मिलने के लिए पीपल के पेड़ के नीचे आए हैं, हिंदु धर्म में ये दिन पीपल के ब्रक्ष के लिए पूजनी होगा, जो भी शनीवार के दिन पीपल के ब्रक्ष की पूजन जो दोड़ चड़ाएगा या मिष्ठान का भोग लगाएगा लच्मी ओ नरेण उसके घर में प्रवेश कर जाएगा। उसलिए कौंसे जिना सबक्ति लच्मी जी नरेण आपने तो एक दिन का वार्व लिगदिया। शंकर जी ने साथ बार बना है रभी बार सुम बार मंगल गुद्ध गुरु शुक्तर और शनी ये शिव जी ने बना है अब एक दिन आपने अपना बना लिया बाकी के दिन अगर कोई इस पीपल के ब्रच्च के नीचे आएगा और यहां तो हात में अगर कोई सामगरी होती है तो तू उसके घर में प्रवेश नहीं करेगी निया में पीपल के ब्रच्च का या तो पानी का लोटा लेकर जाओ कुंकू का चोपडा लेकर जाओ शक्कर लेकर जाओ या पेड के नीचे चीटी को डालने के लिए आटा ले जाओ और खाली हाथ पीपल के ब्रक्ष के नीचे कभी मत जाओ खाली हाथ जाओगे तो दरीदता तुमारे गर में परवेश करेगे दरीदता उठकर खड़ी होकर बोली नाराइन तुमने अपनी मनमानी करी है एक दिन मुझे भी मेरा चाहिए भगवान ने का बोल कौन सा दिन चाहिए दरीदता कहती है रविवार के दिन इस पीपल के ब्रक्ष के नीचे मैं दिन भर नत करूँ इसमें रहूँ और जो यहाँ आए रविवार को मैं उसके घर में परवेश करूँ भगवान में था ठीक है दरीदता रविवार का दिन एक ऐसा दिन रहेगा जिर जिन तुद इस पीपल के ब्रक्ष के नीचे नत करेगी और जो आएगा इस पीपल के ब्रक्ष के नीचे तो उसके साथ प्रवेश करेगी मैंने तुझे बर दिया इसलिए हमारे यह केबल पीपल का ब्रक्ष गर दिवाल में भी लग जाता है किसी की फेक्टी की दिवाल में किसी की घर की दिवाल में पीपल का ब्रक्ष गर लग जाता है पीपल का पोधा लग जाता है उसको कित्ता भी तोड़ लो वो वापिस लग जाएगा फिर तोड़ोगे फिर लग जाएगा अगर पीपल के पोधे को तोड़ना है तो केवल रविवार का दिन एक निब्बू, एक मिर्ची और बमूल का काटा ये तीन चीजे रखने के बाद में आदे घंटे बाद रविवार के दिन घर में दिवानों पर अगर पीपल लग भी गया है इसलिए पीपल के ब्रच को वो खानाने का अगर घर में पीपल लगा हुआ है अगर पीपल का पोधा हमारे घर में लग गया उसको उतारना, निकालना, लगाना तो पीपल के ब्रच को अगर निकाला जाता है तो रविवार के दिन और अगर पीपल के ब्रच को कहीं लगाया जाता है तो सुंबार के दिन या मंगलवार के दिन बुदवार के दिन इन दिनों में लगा जाता है पीपल के ब्रच कहीं लगा जाता है शनिवार का दिने कैसा दिन होता है इसलिए शनीवार के बिन पीपन लगाया नहीं जाता किसी के घडर जाकर उसको वाकिस अलटा नहीं जाता लग गया लग गया उसको तरुटा पर वो मेरी दھیरं पत्मी को कहा रखू आप बता वो तो जहां ये क्यो होता है अच्छान होता दान होता पुन्य होता सब्कर्म होता हमां जाने को तो याद नहीं आप करूं क्या बगवान ने बोला एक काम करो दुर्वासाजी बोले जिसके यहां रातरी में बरतन जूटे पड़े रहते हों उसके घर में इस दरीदरता को लेकर तुम प्रवेश कर जाना जिसके यहां रातरी में बरतन जूटे पड़े हों महां लेकर प्रवेश कर जाओ दूसरी जगा दुर्वासाजी बोले जोर इस्त्री घर में दोपहर के समय पर सो रही हो उसके घर में इसको लेकर प्रवेश कर जाएगा जो इस्त्री दोपहर के समय में घर पर सो रही हो इस दरीदरता को लेकर प्रवेश कर जाएगे तीसरा जिसकी यहां पर धर्वादे पर काटे वाले पोधे लगे हों उस घर में इस दरीदरता को लेकर प्रवेश कर जाएगा कितनी सुन्दर बात कही है दाता और विधाता कौन-कौन दाता और विधाता लक्षमी और दरिदता के सगे भाई है कौन-कौन दाता और विधाता दाता को फिटकरी प्रिये विधाता को नमक अपने ये दोनों हमेशा लच्छमी को और धरिदता को दोनों को समझाते थे दोनों में प्रेम बढ़ाते थे आज भी हिंदू धर्मकी रीती है यहां तो ठीक है जिसके यहां पर भी अगर थोड़ी सी भी परेशानी होती है थोड़ा सा कलेश होता है आसांती होती है, लच्मी नहीं पिकर रही हो, काम नहीं बन रहे हो, बहुत प्रयास कर रहा जा रहा हो, और हमारा कारे नहीं होता है, क्या करते हैं, भिटकर यो नमक को पानी में डाल देते हैं, और घर में पूछा लगा देते हैं, आप लोगों नाचकल फेश्बुक पढ़ होगा, मात सब पर पढ़ा होगा, तो क्यों लिखा उसमा, उसका कारणी के वरेता है, कि दाता और विधाता के प्रियता है, माता ख्याती के जो चार बच्चे होगे, इसमान जो दो लड़के हैं, दाता और विधाता, उसकी प्रियता है, माता, उसकी पून अता होगा, अब दुर्वासाजी बोले अपनी धरम पत्नी को वहां लेका जहां काटे दार पोधे लगे हों वहां पर लेकर प्रवेश कर जाए काटे दार पोधों में उस दरितता का निवास हो गए कितना विचित्र कथा यहां भणनन करी है